बिहार के सीएम नीतीश कुमार, जिन्होंने विपक्ष को एक करने में अहम भूमिका निभाई, लेकिन उनको लेकर खबर है कि नीतीश कुमार INDIA गठबंधन के संयोजक नहीं बनेंगे। बता दें, मुंबई में INDIA गठबंधन की 31 अगस्त और 1 सितंबर को अहम बैठक होने वाली है, लेकिन इस बैठक से ठीक पहले बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने संयोजक बनने से इनकार कर दिया। उनका कहना है कि उनकी इच्छा गठबंधन का संयोजक बनने की नहीं है, बल्कि वो चाहते हैं कि विपक्ष एकजुट होकर और इसके लिए वो ऐसा प्रयास कर रहे हैं। हालांकि नीतीश कुमार के इस बयान के बाद जरूर जेडीयू के मुख्य प्रवक्ता केसी त्यागी की तरफ से ये कहा गया है कि नीतीश INDIA गठबंधन के संस्थापक हैं, इसलिए वो किसी बड़े पद के योग्य हैं, लेकिन हमारे लिए विपक्षी एकता बड़ी है, पद छोटे हैं। विपक्ष के INDIA गठबंधन की मुंबई में तीसरी बैठक होने जा रही है, लेकिन नीतीश के इस बयान के पहले अगर देखें तो दो दिन पहले आरजेडी चीफ लालू यादव ने बयान दे दिया था कि INDIA का एक नहीं बल्कि कई संयोजक क्षेत्रीय स्तर पर बनेगा। हालांकि नीतीश कुमार ने इसे ये कहते हुए खारिज कर दिया था कि इस पर बातें सार्वजनिक नहीं होनी चाहिए, बल्कि ये बातें बैठक में होनी चाहिए। यानी जो बातें लालू जी ने कही थी उसे एक तरह से नीतीश कुमार ने खारिज कर दी। वहीं पश्चिम बंगाल की सीएम ममता बनर्जी का कहना है कि वो congress के प्रति तो हमेशा उदार दिखती हैं, लेकिन वामदल के साथ वो समझौता करने को तैयार नहीं है। बिहार और झारखंड में INDIA गठबंधन को कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन 80 लोकसभा सीटों वाले उत्तर प्रदेश में मायावती ने ऐलान कर दिया है कि वो सभी सीटों पर अकेले चुनाव लड़ेंगी। ऐसे में यूपी में तो विपक्षी एकजुटता होने से रही, इसलिए सीट शेयरिंग को लेकर बवाल हो सकता है, क्योंकि मायावती के गठबंधन से इनकार करने पर INDIA गठबंधन कमजोर पड़ सकता है। वहीं नीतीश कुमार का संयोजक को लेकर यह भी कहना है कि उनको संयोजक नहीं बनना है तो उसको ये नहीं मानना चाहिए कि वो संयोजक नहीं बनेंगे। जिसके बाद अब INDIA गठबंधन की बैठक में ये संयोजक को लेकर नाम तय किया जाएगा कि आखिर किसे नया संयोजक बनाया जाए। खबर यहीं तक थी, इसके साथ आप देखते रहिए punjab kesari.com।